वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते गुरू प्यारी साथ संगत जीयो गुर्बानी विच अनेका अनेक वार गुरू सहब ने इशारा किता मन्दे पास से सुन मन मेरे एस तरह अनेका वार आया है कि मेरे मना तु सुन क्योंकि मन ही एक ऐसा अंदर अपने अंदर जिड़ा है चीज है जिसनु गुरू साथ इशारे विच समझाना चाउन देने कि तु समझदार हो जा और मन मत छोड़ के गुर्मत नु प्रापत कर ते गुर्मक दे अंसार अपना जीवन ढाल ला है गुर्माणी विच सारे गुरूआ ने मन दे उत्ते मन्दू समझान वस्ते ही सारा उपदेश दित्ते हैगे ने क्योंकि मन जिड़ा है साड़े शरीर दे उत्ते राज करदा है सारी इंद्रियां मन नाल इंटर कनेक्टेड है गिया ने चाए कन है गे ने चाए विखन दा सिलसिला है गाखा तो या नक तो सुनन दा या जीबा तो स्वाद लेन दा या तो चाए तो इस पर्ष करके मन तक जान दा मन दे फिर अंदर विच भी अलग-अलग डिपार्टमेंट है गे ने जिस तरह सुर्थ है बुद्धी है मत है इस सारियां चीजां जड़ियां है फिर ओदे अंतकरण विच वस्तियान है फिर मन भी जड़ा हैगा दो प्रकारदा हैगा एक conscious mind है एक जड़ा हैगा सब conscious mind हैगा सब conscious mind जड़ा है वो साथे शरीर विच एटी परसंट है लेकिन conscious mind जड़ा है वो अठारा परसंट है फिर है को रहेगा उसमें सुपर कांशियस आख देने सुपर कांशियस भी दो परसंट है लेकिन ए जड़ा दो परसंट है ए सब तो जड़ा प्रभावशाली है और जड़ा अठारा परसंट है conscious mind ये भी परभावशाली है सारा जड़ा किरियावा ने ये ही करदा है उस्तों बाद सब conscious mind जड़ा है उदविच पिछले जन्मा दा भी सारी चीज़ा भरियां पहियां ने यादाश्त वगरा भी उदविच है memory एटसर्टरा ये जड़ा है आजकल साइस दी खोजा नाल सारियां गलना सामने आईयान है लेकिन गुर्बाणी इसनों पहले तो ही जान दी है लिख दी पईये दस दी पईये सानूं मंदे अंदर होंदा किये मंदे अंदर हमेशा विचार जड़ेने और उमण घुमण चल दे रहन देने कई विचार अच्छे रहन देने कई व्यार्थ दे रहन देने कई एकदम नकारात्मक विचार रहन देने बिल्कुल ही नेगेटिव साइड जिड़ा है बंदे नू ले जान देने बाणी विच्की लिख्या है मन के अधिक तरंग क्यूं दर साहिब छूटिये मन दर जिड़े विचार हैं तरंगा हैं अनेक है गियाने अधिक है गियाने इस करके जिड़ा साहिब तो जिड़ा है उदा छूट गया है गा साहिब देनाल उसने लगणा सी लेकिन अनेका विचार चल दे रण करके उस साहिब तो जिड़ा है छूट गया है जे राचे सज रंग लेकिन यदी ओ नेगेटिव विचार या व्यर्थ दे विचार खतम हो जाण ते मन जड़ा साहिब अपने सह नाल अपने करते नाल जुड़ जाएगा गुड़े रंग अपार के और जड़े फास्ट कलर एगे ने जड़े उसनों जुड़न वाली भावनामा है गिया ने उस दे नाल जुड़ के जुड़ जाएगा ते परमात्मा नाल ही जुड़ जाएगा नानक गुर परशादी छुटिये जेचित लग गये सच गुर्णानक देव जी केंदेने गुरू दी किर्पा नाल ओ गंदगी तो छुट जाएगा ते चित जेड़ा है सच्चे नाल लग जाएगा और नावे परशा की लिख देने मन माया में फदर हो मन जेड़ा है माया विच फदी गया है विसर यो गोविंद नाम मन दे अंदरो नाम जेड़ा है गोविंद दा वो विसर गया है कहु नानक बिन हर पजन जीवन कोने काम नावे परशा कह देने के हरी दे पजन तो बगेर जीवन किसे कामदा नहीं एगा मन माया में रम रहो मन जेड़ा माया दे जाल विच रमया होया है निकसत नाहिन मीत मितर मन जेड़ा माया दे विच निकलदा नी पया नानक मूरत चित्र जियों छाड़त नाहिन पीत उस दी जड़ी मूरत है ए जड़ा विगार पय गया है उस तो बाज नहीं आंदा उस तो निकलदी कोशिस भी नहीं करदा ते निकलदा भी नहीं पयाएगा उन मांदे बारे विच दो गल्ला गुरबाणी विच जड़ी नहीं आउंदियान है एक हैगा मन मैला जनम जनम तो उसने जड़ी है मैल लगी होई है चड़ी होई है ओ एक मन हैगा सच्यारा जेड़ा सच्चा मन है प्योर मन है या जिस आत्मा ने प्योरिटी प्राप्त कर लिए मन दी ओ सच्ची है फिर ओदा जेड़ा मन हैगा उदे विच पहुत ज्यादा शक्ति आ जा दी है होन मन दे बारे विच तीजे पांच्चा अमरदास जी की रस्दे ने मन तू जोत सरूप है जेड़ा चंगा मन है गुड माइंड है पॉजिटिव माइंड है उस दे बारे गुर्बानी की लखरिये तीजे पांच्चा गुरु अमरदेश जी मन तू जोत सरूप है अपना म मूल पच्छान तू अपने मूल नू ओरेजन नू पच्छान ले तू एकदम जोती दा रूप हैगी हैं मन हर्जु तेरे नाल है तेरे मन तेरे अंदर ही हरी हैगा गुर मत्ती रंग मान लेकिन तू गुरु दी मत्त दे अंसार चल जिसने तेनू बणाया है अर्थात बणान वाला प्रमात्मा सार्यानू बणान दा है मननू भी बणान दा लेकिन उसनो इत्थे घरना पेंदा है शार्प करना पेंदा है तेज करना पेंदा है उधी गंदगी कड़नी पेंदी है काम क्रोध लों हंकार तों छुटकारा प्राप्त कराना पेंदा है आलस तों दूर डर तों दूर ए सारे कम जेते जेड़े हैं इत्थे घरने पेंद जेड़ी आत्मा घड़न विच काम्याब हो जान्दी है फिर ओदा जड़ा है मन जोती दे सुरूप हो जान्दा है और जो है फिर चंगे पासे लगा रन्दा है मूल पच्छाने ता सह जाने जद मना तु अपने ओरिजन नू मूल नू पच्छान लेंगा तो अपने अंदर तेरे जड़ा सह बेठा होया तेनू बणान वाला बेठा है अल्थात हरी परमात्मा किसे भी नामना पोकार लो तू उसनू पच्छान लेंगा आप पे ही मरण जीवन की सोजी होई फिर तैनू मरणा और जीवन दोना दी सोजी पह जाएगी कितने जन्मा तू मरदा प्या है ते जीन्दा प्या है सारी तेरी जड़ी मिमोरी पिछले जन्मा दी खुल जाएगी गुर पर सादी एको जाने ता तू जा पहो ना होई गुरू दी किर्पा नाल जद तू अपने सहनू पच्छान लेंगा एकनू फिर दूजा जड़ा पहो है डबल माइंडेडनेस ओ खत्म जाएगी कोई डाउट नहीं रहेगा मंदे अंदर कोई परिशानी नहीं होईगी कोई नेगेटिव चीज नहीं रहेण गिया ना डर रहेगा ना भहे रहेगा ना पंच चोर रहेण गे काम क्रोद दो मोह अंकार ए सारी गंदगी जड़ी है नेगेटिविटी जड़ी है ओ खत्म हो सिर्फ एक पहु रह जाएगा तेरे अंदर उपर मातमादा हुण अगे की लिखदेने लाइन विच तीजे पाश्या मन शान्त आई वजी वधाई ता हुआ पर्माण मन विच अच्छी चीज़ां आ गईयाने इक किसे ना साधकनों पता लगेगा जेड़े मननों साधरेने जिसतरा ही मन विच शान्ति आ गई समझलो मन सधना शुरू हो गया है शान्ति विच होर वधाई गए जिस तरा जिस तना प्रेक्टिस करांगे वधा जेड़ा वद्दा जायेगा मन शान्त आई वजी वधाई ता हो आप परवान ओस्तों बाद शान्ती होर अग्य वद देगी होर अग्य वद देगी इतनी शान्ती वध जाएगी के मन नूँ परवानगी मिल जाएगी मन जड़ा परवान हो जाएगा जद मन परवान हो जाएगा किसे तो एप्रूवल लेके आनी नहीं है एजड़ी है आटोमेटिकली एप्रूवल आ जाएगी शान्ती जद पराकाष्टा पहुँच जाएगी एप्रूवल उत्थ ही समझो सैंक्षन हो गई मिल गई अप्रूवल माइंड नो कोई देन आएगा नहीं ना किदरे लेंड जाना है सिर्फ शान्ती स्थापित करनी है मन विच ते उसनो होर वधाना है ता फिर जड़ी ये परवानगी अप्रूवल अपने आप हो जाएगी यो कहे नानक मन तू जो तसरूप है अपना मूल पछाण ये मना तू एक जूती दा रूप है तू अपने मूल अपने ओरीजन नो पछाण ले जिसतना ही तू पछाणेगा उपर युक्त जितनी भी मैं लाइना हले बोलिया ने मन भी शान्ती आ जाएगी होर शान्ती वदेगी होर वदेगी वद दी वद दी इतनी वद जाएगी कि आटोमेटिकली एप्रूवल हा जाएगी और ओ जड़ी मन हैगी शान्त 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 होंदे परम पिता परमात्मा दे चरना विच जड़ा है वो जुडाव हो जाएगा परमानेंटली जड़िये वो आत्मा शांत में परम शांती नूँ प्राप्त हो जाएगी ज़त परम शांती नूँ प्राप्त हो गई समझो परम पुरक परमात्मा दे चरना विच लग गई और फिर मरं जीवन डे गेड़े बिच कदे नही आईगी ऐ बाणी बिच जेड़ा है अमर दास जी ने स्लोक बिच लिखिया है इसनों मनना जरूरी है यह मंदी एक अवस्था है कि मन पहले मेला सी फिर शाउन तो गए फिर होर शाउन तो गए फिर होर शान्त हो गया, परम शान्त हो गया, परम शान्ती देवाद अपने आप जोड़ी है उसमों परवानगी मिल गई, हुन एक दूजा रूप भी है मन्दा, मन तुँ गारब अट्टेया, गारब लद्या जाहे, मन तेरे अंदर वे जड़ा अहंकार है ना, वो बहुत ज अंदर, माया मुहनी मुहया, फिर फिर जूनी पवह, ए जड़ी माया रूपी हैगी चीजां, इसने तैनु मुह लिया है, ओ तु बार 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 जूना मिच आई जानदा है, आंदा पे हैं, आंदा पे हैं, ए मन्दी दूजी अवस्था जड़ी की गरब नाल भरी गारब लगा जाए मुगदमन अंत गया पच्तावे हैं, इस जनम विच भी नहीं घड़या, गरब नाली पर्यारया, काम, क्रोद, लोग, मो, अहंकार, ओदे विच भी अहंकार जेड़ा सब तों जादा वड़ा अवगण है, ओदे नाली अहंकार विची जेड़ा हैं, फि अहंकार तिसना रोग लगा, बिर्था जनम गवाहे हैं, विच भी अर्थ दा एजड़ा जनम मिलिया हैं, अहंकार विची बेकार हो जाएगा, अहंकार और तृष्णा एक रोग है गेने, ओ मन्दे रोग है गेने, मन विच लग जाणना बंदे दा जड़ा हैं, खत्म हो ज देहे नानक मनतुं गारब अटिया गारब लदिया जावे, तीजे पाशा अगदेने के मन जड़ा है, अंकार विच लदिया रहेंगा ते फिर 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 जूनी जड़ी है, आई जाएगी जाई जाएगी, इस परकार मन दे उत्ते विचार एही निकल दिये, के मन दे दो चीजां चल दियाने, मन कोई पदारत नहीं है, मन एक उर्जा है, शक्ती है, इनर्जी है, इदा फिजिकल कोई एक्जिस्टेंस नहीं है, लेकिन पूरे शरीर नो एक किसम दी साफ्ट वेर है, जरे पूरे शरीर नो चलांदी है, जे ए अहंकार नाल भरी होएगी, ते जीवन खराब हो जाएगा, यदि इदे विच्चों गुरूदी किर्पानाल अहंकार हट जाएगा, ते ए मन बहुत बढ़ी शक्ती है, ए ही मन जोती है, ए ही मन दे अंदर में परमात्मा जड़ा है, वस जाएगा, वस दा प्याय, सिर्फ गारब नो हटान दा यतन करना है, और चंगे पास से लगनदा उपराला करना है, वाहिगुर जी का खालसा, वाहिगुर जी की फते,